जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। ravi shastri जो कि भारतीय क्रिकेट टीम का काफ़ी लंबे समय से एक हिस्सा रहे हैं, चाहे खिलाड़ी के तौर पर हों, कोच के तौर पर हों या टीम के डायरेक्टर के तौर पर हों, लेकिन इनके साथ ही उनका एक नाता विवादों के साथ भी हमेशा रहा है। हमने कोचिंग के टाइम पर भी देखा कि कैसे विवादों के साथ वो जुड़े ही रहे। हालांकि उनके अंडर टीम ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया, भले ही वो आईसीसी ट्रॉफी ना जीत पाई हो, लेकिन हाँ, एक टीम के तौर पर अच्छा प्रदर्शन किया था इंडियन टीम ने। अब ऐसे ही एक और विवाद में उनका नाम फंसता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर हालांकि वो अपने आलोचकों को जवाब देते हुए नजर आ रहे हैं। अब क्या कुछ कहा ravi shastri ने यहाँ पर, वही सब हम जानते हैं इस वीडियो में। पूर्व भारतीय क्रिकेट टीम के कोच ravi shastri ने इंग्लैंड एवं वेल्स क्रिकेट बोर्ड के नए क्रिकेट निदेशक रॉबर्ट की को सलाह देने के बहाने अपने आलोचकों पर निशाना साधा है। शास्त्री ने इंग्लैंड के पूर्व सलामी बल्लेबाज को कहा है कि उन्हें ड्यूक गेंद की तरह मोटी चमड़ी विकसित करने की जरूरत है, जैसे उन्होंने जलने वाले लोगों का सामना करने के लिए किया था। शास्त्री ने ब्रिटिश समाचार पत्र the guardian को दिए गए साक्षात्कार में कहा कि भारत में जलने वाले लोगों का गुट था जो हमेशा चाहता था कि वो फेल हो जाएं। शास्त्री दरअसल 2014 से लेकर 2021 के बीच एक साल को छोड़कर बाकी समय भारतीय क्रिकेट टीम के कोचिंग स्टाफ के प्रमुख रहे। इस एक साल के दौरान अनिल कुंबले को मुख्य कोच के तौर पर नियुक्त किया गया था। बाद में कुंबले और विराट कोहली के बीच में अनबन हुई तो उनको हटा दिया गया और फिर शास्त्री उनके कोच बन गए। शास्त्री की तरह रॉबर्ट की भी लंबे समय से प्रतिष्ठित कमेंटेटर हैं और उनके पास कोई कोचिंग डिग्री नहीं है। शास्त्री ने कहा कि मेरे पास भी कोई कोचिंग डिग्री नहीं थी। लेवल 1, लेवल 2 और भारत जैसे देश में हमेशा आपसे जलने वाले लोगों या फिर लोगों का एक समूह होता है जो चाहते हैं कि आप फेल हो जाएं। मेरी चमड़ी मोटी मतलब कि मैं लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देता हूं। आप जिस ड्यूक गेंद का इस्तेमाल करते हैं उससे भी मोटी। ब्रिटेन के समाचार पत्र ने इस पूर्व भारतीय मुख्य कोच के हवाले से कहा कि आपको इसका सहारा लेना होता है। रॉबर्ट, जब काम करना शुरू करोगे तो वो इसे विकसित करना सीखोगे, क्योंकि प्रत्येक दिन आपके काम को लेकर टिप्पणियां होंगी। और मुझे खुशी है कि केंट के साथ खेलने के दौरान उसे कप्तानी का काफ़ी अनुभव है, क्योंकि खिलाड़ियों के साथ संवाद सर्वोच्च होता है। शास्त्री का मानना है कि रॉबर्ट की को पूर्व टेस्ट कप्तान जो रूट के साथ विभिन्न मुद्दों पर चर्चा करने की जरूरत है, जिससे कि समझ सकें कि आखिर सारा काम कैसे किया जाता है। दरअसल भारतीय क्रिकेट टीम के साथ काम करने के अपने अनुभव के आधार पर शास्त्री का मानना है कि दुनिया भर के क्रिकेट जगत में सभी राष्ट्रीय टीम लगभग एक ही तरह संचालित की जाती हैं। शास्त्री ने टीम संस्कृति पर जोर देते हुए कहा कि ऑस्ट्रेलिया में लगातार दो श्रृंखला जीतने के दौरान ये भारतीय टीम का अहम हिस्सा था। उन्होंने कहा कि इससे पता चलता है कि कैसे खेलना चाहते हैं, आक्रामक होकर और विरोधी टीम का कोई मौका नहीं देना, फिटनेस का लेवल सबसे ऊपर होना और तेज गेंदबाजों का समूह तैयार करना जो विदेशों में 20 विकेट चटका सके। और यह आपके रवैये से भी जुड़ा हुआ है, विशेषकर जब ऑस्ट्रेलिया जाकर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलते हैं। मैंने लड़कों से कहा कि अगर आपको एक भी गाली दी जाती है तो आप 3 वापस कीजिए, 2 हमारी भाषा में और एक उनकी खुद की भाषा में, जिससे कि उनको पता चल सके कि उनका पंगा इस बार कोई ऐसी वैसी टीम से नहीं हुआ है। तो ऐसा ही हुआ और जब नतीजे सामने आए तो नतीजों ने सबको चौंका दिया। पहले वाले टूर में तो फिर भी एक बार ये था कि स्मिथ और वार्नर टीम के हिस्सा नहीं थे ऑस्ट्रेलिया का, तो इसलिए वो टीम एक कमज़ोर टीम मानी जा रही थी। लेकिन अभी जो दौरा हुआ उसमें तो भारत की सी ग्रेड टीम ने ऑस्ट्रेलिया की जो एक फुल पैक टीम होती है उसको हराया था। तो सीधी सी बात है भाई, तारीफ तो होनी ही थी। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।